प्रेंड आइडेसर क्लासरें में आपका बहुत बहुत स्वागत है देखिए इसमें स्रिंखला वाला कोश्चन देखेंगे रेजिनींग का इसमें देखिए पहला कोश्चन उन संख्याव का चैन करें जो निमने स्रेड़ी के प्रशनवाचक चैन के अस्थान पर आ सकती है देखिए जहां पर विद्धू प्रशनवाचक चीन लगा रहे इसके मतलब वहाँ पर दूसरी चलता है कितना सिरी चलता है दूसरी चलता है तो देखिए किस परकार से करेंगे देखिए यानि 972 क्या हो रहा है 101 हो रहा है फिर कितना हो रहा है 107 हो रहा है फिर यह अगले जिए कितना हो जाएगा आप दीघने हैं चार जूडा है चे जूडा हुआ है अब कितना बहुत उपन साथ महीं गिट अब कितना रही है कितना हुआइगा ऐंसोच ज्लास्ठ के में किसमें इसान आइस एक सॉपचिश से हैगे तो 86 से 39 ठीक है, 89 से प्रसनलाचफ चीन आ रहा है, तो जब 86 में कितना जोड़े हैं, 89 से हुआ है, 64 में जब 현 जोड़े हैं, तो 89 हुआ है, अब 89 में कितना जोड़े हैंगे, ठीक है, relevo time between here, 29 में यहां देखें, 3 जोड़े हैं, ठीक है, तो 89 में जब 5 जोड़ने के कितना अगर 89 94 94 तो कौन साप्शन सभी वाला सही हो जाए है उपर में समसंख्यां जूड़ रही थी और नीचे वाले में भी सम जूड़ रही थी अगला कोश्चन है दिये गए बीकलपों में से उस संख्या का चैन के लिए जो निमनिस्तिन खला प्रशनवाचक के स्थान पर आ सकता है तो यह सब कोश्चन इल्या में तभी कर पाएंगे जब घर पे आपका प्रैक्टिस किये रहेंगे कि किस परकार से लगा जाता है देखिए जैसे यहाँ पर 55 है यहाँ पर 79 है ठीक है अब यहाँ पर देखिए 26 हो जा रहा और 13 हो जा फिर इसी तरह पांच का पांच में घुड़ा करें पांच में 25 प्रैक्टी प्लस एक है कितना हो जाएगा छाइगा इसे तरह यह तो तो तीन एक कम 3 और एक चार तो कौन सा अच्छिंट से हो जाएगा इसका बीवाला सही हो जाएगा लेकिसमें क्या कर रहा है डिजीत का आपस में गुड़ा करके उसमें एक जोड़ दिया जा रहा है तो इस हिसाब से तीन एकम तीन और एक जोड़ें कितना आ जाएगा चार तो कौन साथ सब्सक्राइब इसका भीवाला सही हो जाएगा अगला कोश्चन है उस संख्या का चैन करें जो निम श्रिंखला में प्रश जुड़ा हुआ तभी 10 हुआ है 10 में 17 हुआ तो कितना जुड़ा है प्लस के 7 जुड़ा हुआ है 17 से 26 हो रहा है तो कितना जुड़ा हुआ है 9 जुड़ा हुआ है ठीक है तो कि 5, 7, 9 अब कितना जुड़ेगा 11 जुड़ेगा 11 जुड़ेगा 11 जुड़ेगा यहां पर कौन सब्सक्राइब कर दिएगा और दोस्तों इसके पहले हमने रिजनी का एक वीडियो और अप्रोड कर दिया है ठीक है बेंड डाइग्राम वाला उसको भी जरूर दिख लिएगा और दोस्तों यह चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कमेंट करके फिड़बेक जरूर दिजिएगा अगला कोश्चन है दिए गए वीकल्पों में से उस वीकल्प का चैनल करना जो प्रशनवाचक के स्थान पर आ सकता है अब हम लोग कोश्चन को डाइरेट करेंगे ठीक है तो देखे इसमें किस तरह से करना है अब देखे क्या और बाइस से तेजिस हो रहा है क्या और प्रशनवाचक के स्थान पर क्या आएगा तो देखिए 7 से 12, 12 से 19, अब जादिक डिजिट दूर नहीं तो चेक कर लिजी, 7 में 5 जोड़ेंगे, कितना हो जाएगा, 12, 12 में 7 जोड़ेंगे, कितना हो जाएगा, 19 आएगा, यहाँ पर देखिए 20 संखेंच चला है, ठीक है 20 संखेंच चला है, तो 19, 5, 7, 7 के बाद कितना आएगा, 9 आएगा, कितना आएगा, 9 आएगा, तो 19 में जब 9 जोड़ेंगे, कितना हो जाएगा, 19 नों कितना होगा, 28 हो जाएगा, लेकिन अभी आपको और आगे चक कर लेना, यहाँ पर अगर कितना आ गया, प्रशनवाचा के जगे पर 28 आगया, तो अगला विश्यम आप से 28 हो जाएगा, फिला कोशन है, कि स्टार के जगे पर क्या आएगा, ठीक है, तो देखिए, एक का एक हो रहा, फिर दो का आठ, तीन का 27, अच्छा, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर क्या देखे रहा है, जैसे 8 27, 125 देख रहे हैं, तो किसी संख्या क्या क्या होत होता है, दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है, तीन का क्यूब कितना होता है, साथ होता है, इसी तरह देखिए, पॉंच का क्यूब कितना होता है, एक 125 होता है, तो 4 का क्यूब कितना हो जाएगा, 64 हो जाएगा, तो कांसा आपसन सही हो जाएगा, कांसा हो जाएगा, इ तो सिंपल सी बात है इसमें जोडने या घटाने वाला कोई प्रोसस नहीं किया गया है क्योंकि डिजिट में काफी डिफरेंस है तो अब देखिए यहाँ पर 4 है ठीक है फिर कितना है 4 है देखिए आपको बता रहे हैं इस स्रीच किस तरह चला है कि 4 की पावर कितना है 1 है कितना है 1 है ठीक है कितना है 1 है अब 4 की पावर 1 को ऐसे ही 4 लिख दिया है अगला है 4 की पावर 2 है ठीक है 4 की पावर कितना है 2 है तो इसमें से 4 2 घटा दिया है ठीक है तो 4 की स्कौर कितना होगा 16 16 मिसे 2 जाए कितना होगा 14 हो जाएगा अब देखिए जो अगला 60 वाला है तो क्या क्या है 4 की पावर 3 कर दिया है 3 कर दिया है इसमें कितना घटा दिया है 4 घटा दिया है 4 घटा दिया है पहले 2 घटा आया 4 घटा आया फिर 8 घटा आया है ठीक है तो 4 की पावर 3 कितना हो जाएगा 64 हो जाएगा 64 में से 4 जाएगा 60 हो जाएगा फिर अगले वाले क्या किया है 4 की पावर 4 कर दिया है उसमें इस कितना घटा दिया है 8 घटा दिया है ठीक है कितना घटा दिया है 8 घटा दिया है कितना आ जाएंगा Guru 25 अब आगे आपको क्या करना है कि 4 की पाउर 500,선 भी तेहले 5 में इसे क्या करना है अब नहीं पीर दूग पाउर 5 मि से क्या करना है अब देखिए 2.4 से 16 घटा लीजे कितना आएगा एक कितना आजाएगा एक हजार आठा वह इसे भी चार की पाउर पांच मतलब कितना होता है एक हजार बतीस होता है कितना होता है एक हजार बतीस होता है ठीक है तो इसमें से अगर सूले घटाएंगे ठीक है नहीं एक हजार बतीस नहीं होता है 16 गटाएंगे तो कितना आएगा नहीं गुढ़ा का निप नहीं होगा अब देखे इसमें क्या किया है जूड़ा क्या है अगर हम जोड़ने की बात करेंगे तो चार में वह 16 कैसे आएगा अगर 12 जोड़ेंगे, कितना जोड़ेंगे 12 तो 16 हो जा रहा, लिए 16 16 से कितना हो रहा, चालिस हो रहा है तो इसमें कितना जोड़ा हुआ clean 16, 24 ठीक है, अगर 24 जोड़ देंगे तो कितना होगा 40 हो जाएगा है नहीं हम देखिया 2 फ्रौत जूरा है अब इसका जूरा जूरा है तो अब देखिये 24 का जस्ट डबल कितना हो जाएगा 48 हो जाएगा 48 तो अब यहाँ पे है कितना 40 में 48 जोड़ेंगे तो 4888 88 तो, कॉंस साप्संग से हो जाएगा इसका D-12 हो जाएगा siические है, कि प्रश्मिधा चक गया जगएगा तो दो सात behavior तेज दिया है तो इसमें देखिए पहले दो में 5 जोड़ा है तो 7 आया है और चोड़ा है तो 24 में 6, 3, 9 तो 9 जुरा है, तो कितना होगा? 3, तो 5, 7, 9 तो अगला विसमसंख्या होगा? 11 होगा, तो 13 में 1, 2, 3, 4, 2, 3, ठीक है? कौन समस्य सहे ने हैं? अगला कॉर्शन है, ने 3 सत्तौ 1, 243 तो देखिए, अगर 3, 3 का ठीक है, अगर 3 का 9 में गुड़ा कर देंगे तो 9-3 कितना होगा 27 हो जाए कितना होगा 9-3 27 होता है फिर अगर 27 का 9 में गुड़ा कर देंगे किसका गुड़ा कर दिया 9 का तो 9-3-3-6-9-2-8-8-8-6-24 होता है यह इसमें भी 9 का गुड़ा किया है 243 में भी क्या करेंगे 9 का गुड़ा कर देंगे तो 937 यानि युनिट कितना आएगा साथ शर्फ एक आपसं में दीकर रहा है यूनिट कितना होगा साथ तो कौन साफसे अब गुड़ा कर लेजैं गुड़ा आपको करना ठीक है अब बता दीदे कि यूनिट डिजिट से चक ह सब्सक्राइब प्रश्ण वाचक के जगह पर क्या आएगा तो देखने पर पता चल जारा लग रहा होगा कि कितना होता है उसे में जोड़ेंगा कितना होगा तो देखने चे का को कितना होता है तो साथ का क्यूब कितना होता है 343, और एक जोड़ेंगे, कितना होगा, 344 हो जाएगा, 344 हो जाएगा, अब देखिए, 5, 6, 7, फिर अब कितना आ जाएगा, भाई, 8 हो जाएगा, 8 का Q में एक को जोड़ देंगी, ठीक है, 8 का Q में एक जोड़ देंगी, तो 8 का Q कितना होता है, 512 होता है, कितना होता है, 512, और इसमिक जोड़ेंगे तो कितना ऊजआगा पांसो तेरे हो जाए कितना ऊजएगा पांसो तेरे तो क् iter कस्繼續 हो जाए कोस और से होगा सिवाला सही हो जाए कई कस पेरी स्पे तो square याद होना चाहिए, अब 20 तक घन होना चाहिए, अगला पोस्चन है दिये गए बिकलम में कहन से संख्या निमलिकी से सम्मादित नहीं है, अब देखिए इहां पर लुपत संख्या कों है डूड़ना, आपको यह डूड़ना है, किसमे से कौन से सीरीढ में जो दिया है ग गटाएँगे कितना आएका सात आजाएगा अब आगे चक करेंगे चब्दाएंगे यहां पर सही कितना होता है पचास पचास चंछ कितना वच्टाइब और 49 का डवल कितना होता, 99, 99 में से घटता कितना बचता, 97 भी ठीक है, तो आब यहाँ पर देखिए कौं सा गलत है, कौं सा संब्धित नहीं, यानि 26 वाला संब्धित नहीं है, यह 26 के जगह पर कितना आना चाहिए, 25, तो कौं सा गलत है, 26 वाला, तो कौं सा अपसन सही होगा इसका सी वाला सही हो जाएगा, तेकि इस परटन पर भी पूछा जाता है, अगला कोश्चन है, 0, 6, 20, 42, अब अगला क्या होगा, अब चाह देखिए, इसमें भी अगर 0 में कितना जूड़ा एगा तो 6 आएगा, तो 6 ही जूड़ा होगा, पहले कितना जूड़ा होगा, ठी देखिए डवर स्री चला इसमें कैसे चेक करेंगे तो यह 8 614 होता है ठीक है अगला नंबर होगा अब इसमें कितना जुड़ेगा 30 जुड़ेगा कितना जुड़ेगा 30 तो 42 में 30 जुड़ेगा तो 40 30 72 तो कौन सा हो जाएगा इसका यह वाला सही हो जाएगा अगला कोशन है उस संख्या का चैन के लिए प्रश्णवाचा के स्थान पर आएगी चार से कितना हो रहा तेरह तेरह सताइस ब्यासी और 165 तो देखिए चार तिया 12 एक 13 अब यहाँ पर देखिए कितना है 27 हो रहा है यहीं तेरह 26 नी इसमें 2 का गुड़ा हुआ है अब यहाँ पर देखिए 27 सी McMahon क्यासी होता है कितना हो रहा 27 सी सीagt 11 apologized पलस एक गुड़े में 3 हुआ है अब प्लस के ठीक है फिर 82 दूना कितना होता है ब्यासी दोना 164 होता है ब्यासी दोना 164 अब प्लस की 165 यह तीन का पहले गुड़ा हुआ है तीन का गुड़ा हुआ है एक जुड़ा हुआ है दो का गुड़ा हुआ है एक जुड़ा हुआ है फिर तीन का गुड़ा हुआ है एक जुड़ा हुआ है तो देखे गुड़ा करना सान है 3-5-15, 3-5-15 और एक जूड़ेगा कितना होगा, 16 यह नि एकाइक कंग कितना होगा, अच्छा होगा, गुड़ा करेंगे तो यह आ जाएगा, तो कांसा आप्सां सही होगा, इसका यह वाला सही हो जाएगा, देखे एक जाम में हमें से यूर् 24, 20-36, तो देखे कितना जूड़ा हो, इसमें पहले में एक जूड़ा हुआ है, एक साथ हुआ है, फिर चार जूड़ा हुआ, 8-4-11 हुआ, हो रहा है तो यहां पर देखिए एक चार नौ 16 देखने पर आपको समझ में आ जा रहा है कि एक का स्कॉयर होता है यह तीन का स्कॉयर होता है और यह चार का स्कॉयर होता है यहीं स्कॉर जुड़ता जा रहा तो अगले में किसका स्कॉर जुड़ेगा हैं चार का स्कॉर जुड़ा तो अगले में पांच का स्कॉर कितना होता पचीस होता है यहीं अगले में कितना जुड़ेगा पचीस जुड़ेगा कितना जुड़ेगा पचीस तो 36 और 25 कितना हो ज सही हो जाएगा अगला कोशन है उस संख्या का चैन के लिए जो निम लिखी से सम्मंधित नहीं है अच्छा देखिजेसे हैं पांच से 11 हो जा रहा है तो पांच दुनी 10 हो यह जोड़ दिया फिर अब इसी तरह 11 से कितना हो जा रहा है 24 12 हो जा रहा कितना हो जा रहा 24 तो 11 दुनी 22 इसमें दो का गुड़ा करेंगे 11 दुनी 22 24 यह दो का गुड़ा करके एक जोड़ा इसमें 2 जोड़ा तो यहां कितना जुड़ेगा 3 जोड़ना चाहिए कितना जुड़ना चाहिए 449 48 142 48 48 Это नहीं कितना होगा 4 चाहिए हैं जोड़ेंगे चार रहा है इसे तरह आगे बीचे कर सकते हैं यहां से कौन से सम्मान्देत नहीं तिरुपन सम्मान्देत नहीं ये इसके जगह कितना होना चाहिए क्या हो तो कौन सा अफसन से हो इसका भी वाला सही हो जाएगा अगला कोशन है कि प्रस्माचक के जगह पर क्या हैगा पांट से साथ हो रहा साथ से चवुदे चवुदे से चथिस अच्छा देखिए यहाँ पर डबल करेंगे तो साथ दुनी चवुदे और अलकी पांट दुनी दस नहीं हो रहा है तो चवुदे दो सोले ठीक है सोले और कितना बीस तो ही बाइस हो जाए रहा है कितना हो जाए बाइस बाइस चार चारच अविस दच्छातिस है नहीं दो साथ बाइस तो इसमें तो कोई लॉजिक ही नहीं बन रहा है ठीक है कोई लॉजिक नहीं बन रहा है तो आगे चेक करेंगे दूसरी मैधल से देखिए पांच से कितना हो रहा साथ हो रहा तो अगर हम पांच का डेवल कर दें ठीक है तो पांदुनी दस अभी साथ नहीं कितना जाएगा 14 बचेगा तो साथ ठीक है वह इस चवूदे साथ तरी केस होता है तो देखे इसका तीगुना करके समस्कितना घटा यह साथ तरी सबका तीगुना कर रहा है एक एक डीजिट घरतारता भी जा रहा जैसे यहां पर आठ गटा यहां पर साथ अपर अगला होगा उसमें 3 का गुड़ा करेंगे तो क्या होगा 14,3,42 अब 42 में से 6 जाएगा कितना बचेगा 42 में से 6 जाएगा तो 42 में से 6 जाएगा 36 बचेगा कितना बचेगा अगर 42 में से 6 जाएगा 36 बचेगा अब जो अगला है उसमें क्या कहना 36 में 3 का गुड़ा कर देना है ठीक है आगला कोशन है कि प्रश्माचक के उनुगा तो दो जोडा तो तीज दूड को नहीं चेक तー तीन करके एक जोड़ा रहा पिर दोज 10ytes दूड़ा C साथ हिए तौ जोड़ेंगे तो कहिसा वाला सahy हो जाएगा अगला कुर श्रीष का है किस परकार को देखेंगे teu फंसे कि इए hag बढ़ रहा घट रहा तो किस परकार घट बढ़ रहा है यहीं देखेंगे देखें कितना हो रहा तीन से चार हो जा रहा है यानि कितना जूड़ रहा है इसमें प्लस की एक जूड़ रहा है तो अब यहां पर देखी घट रहा है ठीक है चार से जीरो होने मतलब यहां पर कितन घट रहा ठीक है माइनेस चार की घट रहा फिर कितना हो जा रहा है फिर जीरो हो जा रहा है जीरो से फिर कितना हो रहा है यहां प्लस की प्लस के 9 जुड रहा है ठीक है फिर 9 से कितना हो जा रहा है फिर माइनस के 7 हो जा रहा है तो भाई 9 में से कितना घटाएंगी ठीक है अगर यहाँ प्लस से फिर माइनस से प्लस से फिर माइनस से तो 9 में से कितना घटाएंगे कि माइनस साथ आ जाएगा कितना जाएगा माइनस साथ आ जाएगा तो देखिए अब कितना घटाना है तो एक हम माइनस सूले कर दे कितना कर दे माइनस की सूले कर दे कितना कर दे माइनस की सूले तो अगर माइनस के 16 में से गर 9 जुड़ेगा तो ठीक है तो 9 साथ 16 होता नहीं तो अगर माइनस 16 घटा दे तो कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा अगर देखिए 9 में से गर माइनस 16 घटा दे तो माइनस 7 आ जाएगा कि नहीं तो हमारा सीरीज क्या चल ला है एक चार नो सोल से देख पा रहे हैं कि किसी की स्कॉयर है यह यह भी स्कॉयर है यह एक का स्कॉयर हो जाएगा यह दो का स्कॉयर है यह माइनस दो का स्कॉयर होगा ठीक है यह कितना होगा तीन का स्कॉयर है यह चार का स्कॉयर है कितना है चार क सक्वाइर होगा यानिया कितना जुड़ेगा पॉंच का इसका सम्झेिए ठीक हैं पहले एक जुड़ा है फिर माइनेस की चार प्लस पिर माइनस के 20 पैस्ट है पितना जूड़ेंगा 25 जूड़ेगा है क्यों जूड़ आ 3 3 3 4 31 अवाज संख्या है लेकिन 42 क्या भाज यह संख्या बाज संख्या है जो किसी से कट जाए तो 6 7 से 6 से से भी इकटेगा साथ से भी संख्या है किसी से नहीं कट जो जाएगा 42 हो जाएगा तो कभी-कभी आसान भी कोशन पूछ लिए जाते हैं अगला कोशन है कि प्रस्वात्षत के जगह पे क्या अगा निसक तो देखिए यहां यहां पे चला है कि एक क्यू ठीक है एक क्यों में एक जोड़ रहा है तक Q में 1 जोड़ेगा, कितना हो जाएगा, इसी तरह यहाँ पर 2 के Q में 2 जोड़ रहा, 2 के Q में 2 जोड़ेगा, तो 2 का Q कितना होता, 8, 8 में 2 जोड़ेंगे, कितना होगा, 10 हो जाएगा, इसी तरह 3 का Q में 3 जोड़ेंगे, तीन की Q में 3 जोडएगे 272 230 कितना होता Kendall थीस हो जाएगा ठीके इसी तरहें 4 पीकितना होता guyald s5000 जोड़ेंगे कितना में सेथ हो जाएगा लसजाएगा देखी यहां पहले वाले कोशन हम डबल स्रीज वाला बता हैं इसका एंसर आपको कमेंट करके बताना है कि कौन साफसन सही होगा मिलते हैं नेक्स वीडियों तब तक के लिए धन्यवाद